Software, Objectives इस lesson को करने के बाद आप जान जाएंगे कि software क्या है, software के मुख्टलिफ एक्साम क्या है, आप समझ सकेंगे कि software क्या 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 काम सर इंजाम देते हैं, और आप ये भी जान जाएंगे कि software का version किसे कहते हैं Software आप हाड़वेर के बारे में तो जानगे, लेकिन कोई भी हाड़वेर सॉफ्टवेर के बगएर काम नहीं कर सकता। सॉफ्टवेर कम्प्यूटर का वो हिसा है जिसे ना तो आप छू सकते हैं ना पकड़ सकते हैं। ये बिल्वल इसी तरह हैं जिस तरह आप अपने जहन में कुछ सोचते हैं। मसलन अगर आपने अपने किसी दोस के घर जाने का प्रोग्राम बनाया है, तो वो एक सॉफ्टवेर है। उसे ना तो आप छू सकते हैं, ना पकड़ सकते हैं। फिर आपका जहन उसी प्रोग्राम के मताबिक आपके जिसन के मुक्तली फाजा को हिदायात देता है। मसलन उठो, चलो, बस स्टॉप पर जाओ वगेरा। इसी तरह सॉफ्टवेर भी हदायात का मजमुआ है। कम्प्यूटर का प्रोसेसर इसी सॉफ्टवेर के जिरिये कम्प्यूटर को हदायात देता है और इससे काम लेता है। अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यानि इस कोर्स को देख और सुन रहे हैं, ये भी software की वज़ा से मुम्किन है. आपने देखा होगा, कि रोजमर्राज जिन्दगी में मुख्तलिफ चीजों के मॉडल होते हैं, मसलन गारियों में हॉंडा के मुख्तलिफ मॉडल सिविक, सिटी, एकॉर्ड वगरें हैं, इन में भी हर साल नए मॉडल आते हैं, हर नए मॉडल में कुछ इजाफी खूबियां होती हैं और जो खामियां पिछले मॉडल में होती हैं वो नए मॉडल में खत्म कर दी जाती हैं इसी तरह सौफ़वेर के भी मुख्तलिफ मॉडल या वर्जिन होते हैं हर नया वर्जिन पिछले वर्जिन से कुछ ज़्यादा खूबियों का हामिल होता है Main Categories Software के तीन बुनियादी अकसाम हैं ये System Software, Utility Software, Application Software के नामों से जानी जाती हैं आईए अब हम आपको इनके बारे में तफसील से बताती हैं System Software System Software ऐसा Software होता है जो कंप्यूटर के हार्डवेर को मॉनेटर करने और कंट्रोल करने का जिमदार होता है Operating System और Device Drivers System Software की मिसाले है Operating System आए हम देखते हैं कि Operating System क्या है Operating System होटेल के मैनेजर की मानन्द है जिससरा एक होटेल का मैनेजर एक होटेल को मैनेज करता है यानि वो देखता है कि कितने कमरे खाली है कौन-कौन सी गाड़ियां ठीक है स्टाफ के किस मेंबर ने आज क्या काम करना है वगेरा मुखतसरन ये कि वो होटेल के कस्टुमर यानि यूजर को तमाम सहूलियात फराहम करने का सिमदार होता है इसी तरह Operating System कंप्यूटर के अंदर तमाम कामों को मैनेज करता है यानि डिस्क पर इंफरमिशन किस तरह सेव होगी प्रिंटर कब प्रिंट करेगा डेटा मैमरी में कब और कहां स्टोर होगा या कोई प्रोग्राम कैसे चलेगा मुखतसरन ये कि Operating System कंप्यूटर के यूजर और कंप्यूटर के हार्ड़वेर के दरम्यान तालोग काइम करता है और यूजर को हार्ड़वेर इस्तमाल करने की सहूलत फराहम करता है इस वक्त मार्केट में मुक्तलिफ Operating Systems मौझूद है इन में से सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने बाला Operating System Microsoft Windows है और इसी Operating System के जिरिया आप ये लेसन को सुन और देख रहे हैं Microsoft Windows Operating System के बहुत से वर्जिन्स आ चुके हैं जैसे कि Windows XP, Windows 7, Windows 8 और Windows 10 वगेरा डिवाइस ड्राइवर सिस्टम सॉफ्ट्वे की दूसरी एहम काटिगरी डिवाइस ड्राइवर है डिवाइस ड्राइवर बेसिकली हाडवेर को फिजिकली मैनेज करता है जिस तरह एक होटेल में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए एक गाड़ी होती है जिसको कंट्रोल करने के लिए हमें ड्राइवर की जुरूरत पड़ती है इसे तरह operating system बताता है कि printer ने क्या print करना है मगर असल में printer से print कराने का जब्यूर जब्यूर का ड्राइवर होता है इसे तरह हर device के अलेधा device software मौझूद है आईए अब हम software के दूसरी category को देखते हैं जिसे हम utility software कहते हैं इसको समझने के लिए भी हम होटेल की मिसाल देखते हैं। जिस तरह एक होटेल में मुक्तलिफ चीज़ों को ठीक करने के लिए मुक्तलिफ लोग मौजूद होते हैं। मसलिन बिजली में अगर कोई खराबी हो तो इलेक्टरिशन होगा। फरनिचर में रिपेरिंग के लिए कोई और लोग मौजूद होंगे। उसे तरह युटिलिटी सॉफ्ट्वेर भी ऐसी सॉफ्ट्वेर हैं जो कम्प्यूटर को मिन्टेन करने के लिए समाल होते हैं। मसलिन, स्कांडिस्क और अंटिवाइरस वगेरा जिसके बारे हमी आप अगली लेसन में पढ़ेंगे। आप सिस्टम्स सॉफ्ट्वेर और युटिलिटी सॉफ्ट्वेर के बारे में तो जान चुके हैं। आईए, अब हम आपको application software के बारे में कुछ बताते हैं। रोज मर्रा की जिंदगी में, अगर हम अपनी होटल वाली मिसाल पर दोबारा गौर करें, तो हम देखते हैं कि हर काम को करने के लिए अलहता लोग मखसूस होते हैं। मसलन, receptionist का काम आने वाले customer को guide करना और उनकी booking की मताबिक उनको जगा फरहम करना है। accountant का काम, रोज मर्रा के लेंदेन की तफसीला दर्ज करना है। इसी तरह, application software ऐसे software होते हैं, जिसके जरिए user अपने रोज मर्रा के मुखतलिफ काम आसानी से सरअजाम दे सकता है। application software, software की सबसे ज़्यादा इस्तमाल होने वाली किस्म है। मसलन, इसके जरिए letters, forms और मेमूस वगारा लिखे जा सकते हैं। रोज मर्रा का हिसाब किताब करना, presentations बनाना या कोई drawings बनाना भी application software के जरिए मुम्किन हैं। application software में बहुत से softwares चामिल हैं और ये नए-नए softwares मार्केट में दिन बे-दिन आते भी रहते हैं। यहां हम application software की कुछ मुशूर इकसाम की बात करते हैं। Word Processes के माइनी, अलफास पर कुछ process करना है। लहाजा ऐसे softwares, जो अलफास या text पर कुई काम करते हैं, उन्हें हम word processing software कहते हैं। पहले वक्तों में typewriter को इस्तमाल करके formal text, यानी खतूत और memo type किया जाते थे। word processing software किया जात के बात, computer को letters लिखने के लिए इस्तमाल किया जाने लगा। word processor एक ऐसा software है, जिसके जरीए keyboard की मदद से कुछ भी type किया जा सकता है। और ना सिर्फ इसको type किया जा सकता है, बलकि अगर इसमें कोई गलती हो जाए, तो उसको कागस पर print करने से पहले ठीक भी किया जा सकता है। इसके इलावा, इसे महफूस भी किया जा सकता है। इसके इलावा, आप इसमें लिखे हुए text के spellings भी check और ठीक भी कर सकते हैं। अखबारात और असाइल वगेरा भी word processing के software के जरीए ही तैयार किये जाते हैं। आजकल इस्तमाल होने वाले एक मशूर word processor का नाम Microsoft Word है। Spreadsheet Spreadsheet इन काघस की sheets को कहा जाता है जिन पर हिसाब किताब या calculations की जाती है। इन काघस की sheets पर इस तरह के खाने और lines होती हैं जिन में आदादों शुमार लिखे जाते हैं। Spreadsheet software भी एक application software है। Accounts का काम करने वाले manually यानि हातों से spreadsheet तियार करते हैं। इसको computer पर भी किया जा सकता है जिसके लिए मुक्तलिफ software मुझूद हैं। इन software को हम Spreadsheet software का नाम देते हैं। इसकी एक मिसाल Microsoft Excel है। इस software के जरिए हम आदादों शुमार और हिसाब किताब का काम बहुत आसानी से और अच्छे तरीके से कर सकते हैं। इसमें भी मुक्तलिफ खाने या cells होती हैं जो के rows और column की शकल में होती हैं। इन में आदादों शुमार लिखते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं। हर cell का नाम उसके column और row number से मिलकर बनता है। मसलन ये cell B column में है और row 4 में है और इस तरह इसका नाम B4 होगा। और फिर इन पर मुक्तलिफ फॉर्मूलाज लगाकर कैलकुलेशन्स कर सकते हैं। मिसाल के तोर पर हमने ये चंद नंबर एंटर किये हैं। अगर हम इन सब को जमा करना चाहें तो cells के नामों की मदद से हम formula लिख सकते हैं और keyboard से enter press करने से results देख सकते हैं। अगर हम किसी cell में value बदलते हैं तो result भी खुद बखुद update हो जाता है। अगर हम इनकी average निकालना चाहें तो वो भी मुम्किन है। इस तरह के और बहुत से काम करने के लिए इसमें बने-बनाए formula या functions मौजूद होते हैं। इसमें information को graph या chart के जरिए दिखाने की सहुलत भी मौजूद होती है। मसलन ये chart पिछले 5 सालों में computer इस्तेमाल करने वाले अफराद की तादात को जाहिर कर रहा है। इसके इलावा आप अपना काम महफूज या save कर सकते हैं और बाद में इसको दोबारा देख और तबदील भी कर सकते हैं। ये सब काम आपको जिस spreadsheet software के जरिए दिखाई जा रही हैं, उसका नाम Microsoft Excel है। Presentation Software आईए, अब हम एक और application software को देखते हैं, जिसे हम presentation software कहते हैं। जिन्दगी में हमें कभी ना कभी अपने ideas को दुनिया के सामने लाने की जरूरत पड़ती है। मसला आप अगर अपना कोई project अपने office वालों या clients को दिखाना चाते हैं, या school में अगर आपको कोई काम दिया जाता है, तो आपने उसे पूरी class के सामने पेश करना होता है। इसके लिए आप blackboard या whiteboard का इस्तेमाल करती हैं। या projector को use करके अपनी बात दूसरों तक पहुचाते हैं। इस काम को तयार करके पेश करने में काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। Computer software ने हमारे जिन्दगी बहुत आसान बना दी है और presentation software तयार किये गए हैं। ये ऐसे software हैं जिनकी मदद से हम कोई information एक अच्छे तरीके से present कर सकती हैं। इन software से तयार करदा presentation में लिखाई या text के अलावा आवाज और तसावीर पी शामिल की जा सकती हैं। इस software के अंदर मुख्तलिफ information को अलहदा अलहदा pages पर लिखा जाता है जिनको slides कहा जाता है। आप अपनी मर्जी से इन slides के रंग और अलफाज चेंज कर सकते हैं। इस वक्त आप screen पर जिस presentation software को देख रही हैं उसका नाम Microsoft PowerPoint है। जिस तरह बागी दो application software में किये गए काम को मैफूस किया जाता और बाद में देखा और तबदील किया जा सकता है। इसी तरह presentation software में भी किया जा सकता है। आप सोच रही होंगी कि इन तमाम software के साथ Microsoft का लफ्स बार बार इस्तिमाल हो रहा है। दरसल, Microsoft एक बहुत मशूर software company का नाम है, जिसके बनाए हुए बहुत से softwares आसानी से दस्तियाप है। समरी इस लेसन में हमने सीखा कि software क्या होता है। हमने software के मुक्तलिफ इकसाम, मसलन system software, utility software और application software के बारे में जाना। इसके इलावा हमने देखा कि software किस लिए इस्तिमाल किया जाता है, यानि ये क्या काम करता है।